हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ये बॉर्डर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये आप पूरी Sweater में भी अगर इसे अप्लाई करेंगे तो ये देखिए सुंदर लगता है और इसको बॉर्डर में भी डाल सकते हैं। ये दोनों तरफ से ही उल्टा उल्टा बनता है और चार रो का डिज़ाइन है केवल। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये। इस डिज़ाइन को आप जितने भी आपने फंदे डाले होंगे उसमें ये एडजस्ट हो जाएगा। तो मैं थोड़े से फंदों में आपको बना के दिखाती हूँ इसे। ये देखिए मैंने फंदे डाले हुए हैं। फर्स्ट रो है मेरी, राइट साइड है, सीधी तरफ है। एक फंदा मैं उल्टा बिन लूँगी और एक फंदा बिना बिने ऐसे उतार लेंगे। फिर एक फंदा उल्टा बिनेंगे और एक फंदा बिना बिना उतार देंगे। फिर से एक फंदा बिना और एक फंदा स्लिप करा, एक फंदा बिना, एक फंदा स्लिप करा। दोनों तरफ से इसमें उल्टा बिनेगा, लेकिन जो राइट साइड में है वो हम एक फंदा बिन रहे हैं और एक फंदा स्लिप कर रहे हैं। तो ये पूरी रो में इसी तरीके से चलेगा। एक फंदा हम बिनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। अब ये लास्ट का एक फंदा बचा है, इसको भी हम बिनी लेते हैं। अब सेकेंड रो में है हम, रॉन्ग साइड है, ये हम पूरे उल्टे बिनते हुए कंप्लीट करेंगे। इसमें हमें सारे फंदे उल्टे बिनने हैं। तो ये पूरा उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेते हैं। अब थर्ड रो में है हम, राइट साइड है हमारी। देखिए एक फंदा हम शुरू का तो स्लिप कर लेंगे। अब ये पहला फंदा हमने इस पिछली रो में स्लिप करा था, तो इस बार हम इसको बिनेंगे और ये वाला स्लिप करेंगे। तो ये वाला हम फंदा बिन लेंगे और ये वाला ऐसे स्लिप कर लेंगे। फिर आगे का फंदा बिनेंगे और इसको स्लिप कर लेंगे। फिर आगे का फंदा बिनेंगे, स्लिप कर लेंगे। जो हमने पिछली बार नहीं बिना था उसको हमने इस वाली सिलाई में बिनना है और जो बिना हुआ था फंदा उसको हम स्लिप करेंगे। तो पैटर्न वही चलेगा, बस हमें इतना ध्यान देना है कि जो हमने बिना है फंदा उसको हम स्लिप कर लेंगे इस वाली रो में। देखिए लास्ट वाला फंदा हमने बिना था तो इसे स्लिप करा। थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई है हमारी। फोर्थ रो में हम सारे फंदे उल्टे बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। इसमें हमें सारे फंदे उल्टे ही बिनने हैं।
ये एक बार हमारा डिज़ाइन बन गया है, ये देखिए इस तरीके से आएगा ये। अब हमें इन्हीं चार रो को आगे कंटिन्यू करना है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो हमने फंदा बिना हुआ है उसको स्लिप करेंगे और जो स्लिप करा है उसको बिनेंगे। तो हर बार ऐसे ही करेंगे सीधी तरफ और रॉन्ग साइड से उल्टा उल्टा बिनेंगे। तो जब आप इसको आगे कंटिन्यू करते जाएंगे तो इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। ये देखिए ऐसा दिखेगा ये। Thank you.